नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक है बुद्धिलब्धि का अर्थ और टर्मन का बुद्धिलब्धि सूत्र। बुद्धिलब्धि Intelligence Quotient. बुद्धिलब्धि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग टर्मन ने किया था। बुद्धि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग गाल्टन ने किया था। ध्यान दें, बुद्धिलब्धि का तो प्रयोग टर्मन ने किया था और बुद्धि शब्द का प्रयोग गाल्टन ने किया था। 1890 में कैटल ने सर्वप्रथम मानसिक परीक्षण शब्द का प्रयोग किया। 1905 में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण बिने साइमन बुद्धि परीक्षण किया गया। 1908 में अल्फ्रेड बिने ने सर्वप्रथम मानसिक आयु शब्द का प्रयोग किया था। 1912 में सर्वप्रथम स्टर्न तथा कुहलमान ने द्वारा बुद्धि लब्धि का सूत्र दिया गया। सबसे पहले बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने दिया? स्टर्न और कुहलमान ने। आईक्यू का टेस्ट, क्या सूत्र था इसका? आईक्यू बराबर mental age upon chronological age, अर्थात मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु, बेसल वर्ष बटा टर्मिनल वर्ष ही आईक्यू का सूत्र होता है। इसे शॉर्टकट में कहते हैं आईक्यू बराबर M A upon C A. उन्नीस सौ सोलह में टर्मन के द्वारा संशोधित बुद्धिलब्धि सूत्र दिया गया, जिसमें उन्होंने 100 से गुणा कर दिया, तो नया सूत्र बन गया आईक्यू बराबर mental age upon chronological age into hundred. ऐसे ही मानसिक आयु अपॉन वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। क्रोनोलॉजिकल एज को रियल एज, वर्तमान आयु या वास्तविक आयु या तैतिक आयु भी कहते हैं। वर्तमान में जो व्यक्ति की आयु होगी उसी को क्रोनोलॉजिकल एज कहते हैं। अब जैसे एक सैंपल क्वेश्चन, एक बालक जिसकी आयु 10 वर्ष है लेकिन वह 14 वर्ष के बालक के समान मानसिक कार्यों को पूरा कर लेता है, तो बताइए उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो यहाँ उसकी मेंटल एज तो है 14 इयर्स, जबकि उसकी रियल एज कितनी है? 10 इयर्स। तो सूत्र में फिट कर दो, चौदह बटा दस इंटू सौ, तो बुद्धि लब्धि कितनी आई? 140। ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन, एक बालक जिसकी आयु 10 वर्ष है, जिसकी गणित विषय में रुचि 8 वर्ष के बालक के समान तथा विज्ञान वर्ष में रुचि 12 वर्ष के बालक के समान है, तो बताइए बालक की शिक्षा लब्धि या बुद्धि लब्धि कितनी है?
तो गणित में उसकी आईक्यू होगी आठ बटा दस इंटू हंड्रेड, क्योंकि मेंटल एज आठ है उसकी गणित में, तो आठ बटा दस इंटू सौ बराबर अस्सी आई। विज्ञान में उसकी मेंटल एज कितनी है? बारह, और जबकि उसकी रियल एज कितनी है? दस, तो बारह बटा दस इंटू सौ एक सौ बीस। तो दोनों का एवरेज निकालेंगे अब अब गणित और विज्ञान में जो अस्सी और एक सौ बीस उसकी बुद्धि लब्धि आई है तो उसका हम समांतर माध्य एवरेज निकालेंगे। तो एवरेज निकालने के लिए क्या करेंगे, अस्सी प्लस एक सौ बीस बटा दो बराबर दो सौ बटा दो बराबर सौ होता है। दो संख्याएं थी इसलिए दो का नीचे भाग दिया गया है जोड़कर। टर्मन की बुद्धि लब्धि की सारणी इस प्रकार है। 140 एवं इससे अधिक बुद्धि लब्धि वाले को प्रतिभाशाली माना गया है। 120 से एक सौ उनतालीस वाले को प्रखर या अतिश्रेष्ठ बालक माना गया है। 110 से एक सौ उन्नीस वाले को तीव्र या श्रेष्ठ बुद्धि वाला व्यक्ति माना गया है। 90 से 109 व्यक्ति को सामान्य या औसत व्यक्ति या औसत बुद्धि वाला व्यक्ति माना गया है। जनरली हम सब लोग 90 से 109 की बुद्धि लब्धि रखते हैं। फिर है 80 से नवासी वाले व्यक्ति को मंदबुद्धि माना जाता है। 70 से उन्यासी वाले व्यक्ति को निर्बल, क्षीण, सीमांत मंदबुद्धि माना जाता है। 50 से उनहत्तर वाले को मूर्ख, मूढ़ या अल्पबुद्धि कहा जाता है। 25 से उनचास वाले को हीन बुद्धि या मूर्ख बुद्धि कहते हैं और 0 से 25 वाले को जड़ बुद्धि और महामूर्ख का नाम दिया जाता है। अब देखते हैं बुद्धि से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। नंबर वन, जिस बालक की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम है तो उसे हम बुद्धि मंद बुद्धि बालक कहेंगे। ये क्रो एंड क्रो का मानना है, ध्यान दें। नंबर दो, खेल कूद व शारीरिक कार्यों में कुशल जो होते हैं वो मूर्त बुद्धि वाले होते हैं। नंबर तीन, विचार, प्रेरणाएं, आवेग, इच्छाएं व्यक्तित्व के किस भाग का निर्माण करती है? अचेतन मन। अचेतन मन कितना होता है हमारे मस्तिष्क का? नौ बटा दस भाग। नंबर चार, एक शिक्षक का भावात्मक बुद्धि लब्धांक ऊंचा है, इसका तात्पर्य है कि वह संतुलित व्यवहार करता है। पांचवा, रेवन का प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस परीक्षण संस्कृति मुक्त बुद्धि लब्धांक परीक्षण का ही उदाहरण है। नंबर छः, बुद्धि लब्धि के संबंध में सूचकांक क्या है? मानसिक विकास की दर को सूचकांक कहा गया है। नंबर सात, मानसिक आयु माप किस पर आधारित होता है? मानसिक परिपक्वता पर। नंबर आठ, बुद्धि मानसिक विकास या संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत किसने दिया? जीन पियाजे ने। नंबर नौ, बुद्धि एवं सृजनात्मकता में कैसा संबंध होता है? धनात्मक।
अर्थात बुद्धि बढ़ेगी तो सृजनात्मकता भी बढ़ती है। नंबर दस, भाटिया बैटरी परीक्षण किससे संबंधित है? बुद्धि के निष्पादन परीक्षण से, परफॉर्मेंस टेस्ट से। नंबर ग्यारह, वुडवर्थ का मत है कि प्रथम कक्षा के बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? साठ से एक सौ साठ तक हो सकती है प्रथम कक्षा के बालकों की बुद्धि लब्धि। नंबर बारह, स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि सांवर्धिक चिंतन है। तेरह, किस सिद्धांत के आधार पर रोस ने बुद्धि को जन्मजात बताया? बुद्धि के एक तत्व सिद्धांत के आधार पर ऐसा कहा। चौदह, बुद्धि जन्मजात होती है लेकिन इसका विकास वातावरण में भी होता है, अर्थात ये जन्मजात और वातावरण दोनों होती है। पंद्रह, क्रूज के अनुसार बुद्धि नई और विभिन्न परिस्थितियों में अच्छी प्रकार से समायोजन की योग्यता को कहते हैं। सोलह, सगुन आकृति फलक परीक्षण किस प्रकार के बालकों के लिए है? ये मंदबुद्धि बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है। सत्रह, निष्पादन परीक्षण का निर्माण किसने किया था? हिली ने किया था। अठारह, रेविन उत्तरोत्तर रूपांकन परीक्षण का निर्माण किसने किया? प्रौढ़ों व बालकों के लिए किया गया था। उन्नीस, कैटिल के दस मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का विवरण किस ब्रिटिश पत्रिका में किया गया था? माइंड पत्रिका में। बीस, सिंप्लेक्स मेंटल परीक्षण किसने दिया था? लज्जा शंकर जी ने। इक्कीस, गुड एनफ निष्पादन परीक्षण में बालकों को मानव आकृति बनानी पड़ती है। बाईस, उपलब्धि परीक्षण का श्रृंखला निर्माण किसने किया था? भाटिया ने। तेईस, ड्राइंग एंड मैन टेस्ट किसने दिया? प्रमीला पाठक ने। चौबीस, मनुष्य जो कुछ बनता है उस पर वातावरण का प्रभाव जरूर पड़ता है, ये किसने कहा है? हर्बर्ट ने। पच्चीस, साहचर्यवाद संप्रदाय के जनक कौन थे? John Locke. छब्बीस, स्टर्न के अनुसार बुद्धि समायोजन की योग्यता है। सत्ताईस, प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि सामान्यतया एक सौ बीस से अधिक मानी जाती है। अट्ठाईस, यूनेस्को ने यूनेस्को एवं यूएनओ ने जड़ बुद्धि हीन बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि जीरो से उन्नीस के बीच में मानी है। उनतीस, भारत में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण उन्नीस सौ बाईस में डॉक्टर सी एच राइस ने किया था। नंबर तीस, सोरेंस के अनुसार बुद्धिमान माता पिता से मंद बुद्धि संतानें तथा मंद बुद्धि माता पिता से बुद्धिमान संतानें भी हो सकती हैं, अर्थात जरूरी नहीं है कि बुद्धिमान माता पिता की संतानें हमेशा बुद्धिमान ही हो।